ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मेष के लिए अत्यंत विशेष है, अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह वीडियो है अगस्त 2024 के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा अगस्त का महीना मेष के लिए? मेरा जो मासिक राशिफल होता है वो जीवन की प्रमुख चीज़ों पर आधारित होता है, जैसे कि सामान्य विश्लेषण, career, business, income, investment, love life, married life, students और सेहत। और इसके साथ ही वीडियो के अंत में कुछ विशेष उपाय भी बताता हूं जिसके करने से महीने की सकारात्मकता में वृद्धि अवश्य होती है। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मेष है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। टेक्निकली अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते कि आप बोलें कि मेरी मेष लग्न राशि है तो अलग राशिफल बनाइए, मेरी मेष चंद्र राशि है तो अलग राशिफल बनाइए। जहाँ से आपको ज़्यादा सटीकता बैठती है, आपको लगता है कि जहाँ से ज़्यादा आप रिलेट कर पाते हैं, वहाँ से इसको देखिए। व्यक्तिगत तौर पे हमेशा से मैं कहता हूँ कि लग्न राशि से सटीकता ज़्यादा बैठती है। तो शुरुआत करते हैं इस अत्यंत महत्वपूर्ण राशिफल का सामान्य विश्लेषण के साथ। शुरुआत करते हैं सामान्य विश्लेषण के साथ। आ, ये जो अगस्त का महीना है ये बहुत सारे ग्रहों का बदलाव तो लेकर आएगा ही, आ, लेकिन कई ग्रहों की स्थिति थोड़ी सी अलग भी रहेगी। जैसे आ, बुध जो वक्री हो जाएंगे और पिछली राशि में गिर भी जाएंगे, इसको ग्रह का पतित होना कहते हैं। और शुक्र भी इस महीने नीच के हो रहे हैं, और शुक्र का नीच का होना वो भी किस प्रकार से आपके जीवन में प्रभाव डालते हैं, बहुत चीज़ें बदल सकता है। तो इन सब चीज़ों पर हम विचार करने का प्रयास करते हैं। सर्वप्रथम लग्न को ही देखेंगे। अब लग्न में कोई भी ग्रह नहीं है। आ, मंगल थे पहले, लेकिन वो भी अब आ, जुलाई के अंत में आपके दूसरे भाव में आ चुके हैं। आ, जब लग्न पर कोई भी ग्रह का प्रभाव नहीं होता तो कभी-कभी वो अच्छा रिजल्ट भी देता है। उसमें आ, देखना पड़ता है कि लग्न के स्वामी की क्या स्थिति है। अब आपके जो लग्नेश है मंगल, वो ऑलमोस्ट पूरे महीने आपके धन स्थान में रहेंगे और उन पर प्रभाव रहेगा देवगुरु बृहस्पति का। और देवगुरु बृहस्पति आपके भाग्येश हैं और बारहवें घर के स्वामी हैं, यानी कि भाग्य का साथ बहुत मिलेगा धन अर्जित करने के लिए, और विदेश से भी आपको यहाँ पर बहुत धन प्राप्त होगा। लेकिन अपनी वाणी पर बहुत कंट्रोल करके रखिएगा। गुरु और मंगल की जोड़ी दूसरे भाव में, अर्थात ईगो भर जाएगा वाणी में, आपकी वाणी में अहम झलकेगा, गुस्सा झलकेगा और उसके कारण थोड़ा सा बुरा प्रभाव पड़ सकता है। अपितु कार्य क्षेत्र में क्योंकि ये अर्थ त्रिकोण है, आपको अच्छा प्रभाव मिलेगा, लेकिन वाणी पर नियंत्रण बहुत अनिवार्य आपके लिए रहेगा। हमने लग्न के स्वामी की बात कर ली, लेकिन लग्न पर एक ग्रह की दृष्टि है और वो है शनि महाराज। और शनि महाराज की दृष्टि रहेगी अभी तो करीबन सात आठ महीने और हैं, ये उनके नीच की राशि है और शनि वक्री हैं।
जून के अंत में ही वक्री हो गए थे। ये बदलाव का टाइम होता है, स्पेशली जब लग्न पर वक्री शनि का प्रभाव होता है। आ, कारण ये है कि शनि की अपनी जो एक गाथा है वो बदलने वाली है। मैं उसके बारे में भी ज़्यादा नहीं चर्चा करूंगा क्योंकि अगले साल जब वो मीन में जाएंगे उनका एक अंतिम काल चक्र में चरण होगा, तो आपका वो बारहवां घर बनेगा। तो अभी से आपको बहुत चीज़ों को बदलना पड़ेगा, अपने जीवन को रिकंसीडर करना पड़ेगा, बड़े बदलाव लाने पड़ेंगे, अपनी प्रायोरिटीज़ को सेट करना पड़ेगा और उसके अनुसार अपने जीवन को आगे लेकर जाना पड़ेगा। तो ये शनि का प्रभाव आपके लिए बहुत अच्छा भी हो सकता है, लेकिन अगर आप अपने आप को नहीं बदल पाए तो इसका थोड़ा बुरा प्रभाव भी होगा। सूर्य चौथे घर में बने रहेंगे लंबे अरसे तक, पंद्रह सोलह तारीख तक, तो घर में कलह कलेश चलने की संभावना ज़्यादा है। और क्योंकि मंगल गुरु की जोड़ी है दूसरे घर में, जिसमें स्पेशली मंगल का प्रभाव वाणी के कारण थोड़ा सा संघर्ष घर में उत्पन्न ज़्यादा कर सकता है। ग्रहों के राशि परिवर्तन से शुरू करते हैं। इकतीस तारीख को ही शुक्र आपके पंचम भाव में आ गए होंगे, आ, तो पहली ही अगस्त से उनका प्रभाव पंचम से ही दिखेगा। शुक्र आपके धनेश हैं और सप्तमेश हैं और बैठे हैं लक्ष्मी स्थान में और बैठे हैं बुध के साथ। अपने आप में तो बहुत क्रिएटिव योग होता है ये, वो भी पंचम भाव में क्रिएटिविटी और बढ़ जाएगी, धन कमाने की जो क्षमता है वो तो बढ़ेगी ही, संभावनाएं भी और बढ़ेंगी, नए नए आइडियाज़ आपको आएंगे धन अर्जित करने के लिए। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है, अपने वैचारिक अनुभवों को और बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा है। और आइडियाज़, जैसे मैंने कहा, पंचम भाव में बुध शुक्र, यानी कि आइडियाज़ की कोई कमी ही नहीं रहेगी। लेकिन यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम भी हो जाती है क्योंकि मंगल के जो लग्न होते हैं यानी कि वृश्चिक और आ, मेष, कभी-कभी ये बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट में अपने विचारों को एकदम इम्प्लीमेंट कर देते हैं, तो इम्पल्सिवनेस से आपको इस महीने बचना है, अन्यथा तो ये महीना आपका अच्छा ही है। यहाँ पर शुक्र का राशि परिवर्तन हुआ है और मंगल की दृष्टि भी ऑलमोस्ट पूरे महीने पड़ेगी। तो मंगल क्या है लग्नेश, शुक्र क्या है धनेश, तो दोनों का एक प्रकार से योग हो रहा है। तो आप अपने विचारों से अपने भौतिक जीवन को बहुत आगे लेकर जा सकते हैं। क्योंकि शुक्र सप्तमेश भी हैं तो धन प्राप्ति के योग आपके पति या पत्नी के लिए भी यहाँ पर बहुत बढ़ जाते हैं और ये एक लाभकारी आपके लिए युति और राशि परिवर्तन दिख रहा है। प्रॉब्लम थोड़ी सी होगी पाँच तारीख से, जब बुध महाराज वक्री होना शुरू करेंगे। बुध वक्री हो जाएंगे, पंचम में वक्री हो रहे हैं और पुनः ये आपके पंचम भाव में शुक्र के साथ बैठे हैं। शुक्र क्या हुए, सप्तमेश हुए। वैवाहिक जीवन में उथल पुथल मच सकती है महीने के शुरुआती भाग से ही। और जो क्रिएटिविटी लग रही थी आपको शुरुआत में, जैसे ही बुध वक्री होंगे वो मानसिक चिंताओं में बदल जाएगी। तभी मैंने शुरू में कहा था ये महीना थोड़ा उथल पुथल लेकर आ सकता है। अब पाँच अगस्त को बुध वक्री हुए, बुध स्टूडेंट्स के कारक हैं, आपके बौद्धिक क्षमता के कारक हैं। तो जब वो पंचम में होंगे वक्री, स्टूडेंट्स के लिए भी थोड़ा सा बुरा हो सकता है, उनकी जो रिटेंशन पावर है, कम्युनिकेशन है, उस पर बुरा प्रभाव पड़ सकता है। तो थोड़ा सा केयरफुल रहने की आवश्यकता है यहाँ पर। ये वक्री हुए हैं लेकिन इसके बाद भी एक प्रभाव होगा बुध का, उसके बारे में थोड़ी सी देर में बात करते हैं क्योंकि वो महीने के अंत की तरफ होगा। लेकिन ये बुध पतित भी होंगे। इसके बीच में एक और राशि परिवर्तन हो जाएगा, वो होगा सूर्य महाराज का। सूर्य सोलह तारीख को आपके पंचम भाव में आकर विराजमान हो जाएंगे और अपनी ही स्वराशि के हो जाएंगे, मतलब कि अपनी ही राशि के हो जाएंगे, स्वराशि के हो जाएंगे। अब पंचम में पंचम का स्वामी यानी कि सूर्य, लक्ष्मी योग बना उच्च कोटि का, और जो बुध के कारण थोड़ी उथल पुथल मची थी, यहाँ पर सूर्य आकर उसको कंट्रोल कर लेंगे। लेकिन प्रॉब्लम ये केवल यही नहीं है कि सूर्य यहाँ पर आके बचा लेंगे, प्रॉब्लम ये भी है शनि की दृष्टि भी, और शनि सूर्य को देखने लग गए अब, और सूर्य शनि का जब भी आमना सामना होता है उथल पुथल मचती है। तो ये सूर्य बड़े ही पंचम भाव में आ रहे हैं, आपको ज़्यादा बचा नहीं पाएंगे क्योंकि यहाँ पे शनि का प्रभाव, वक्री प्रभाव भी है। अब यहाँ पे ध्यान किस चीज़ का देना है? चिंताओं का, मानसिक चिंताओं का, मानसिक वेदनाओं का। पंचम भाव में इतना कुछ है, व्यक्ति अतीत में रहता है। गर्भवती महिलाओं को बहुत केयरफुल रहने की आवश्यकता है क्योंकि यहाँ पे सूर्य आ गए, शनि की दृष्टि है, बुध वक्री है, बहुत खराब ग्रह होते हैं बुध इस मामले में गर्भवती महिलाओं के लिए, थोड़ा सा केयरफुल रहेगा। और आपके अपने बच्चों से संबंध भी बिगड़ सकते हैं, तो इन सब चीज़ों पर आपको ध्यान देना है क्योंकि पंचम भाव में पैसा तो लेकर आएंगे, लक्ष्मी स्थान है, लेकिन वह आपका जो व्यवहारिक जीवन है, आपका जो फैमिली लाइफ है, उस पर इसका एक बुरा प्रभाव पड़ता हुआ दिख रहा है, तो आपको ध्यान देना है। अब फैमिली लाइफ की मैंने बात करी, मैंने अभी बुध के वक्री होने की बात करी थी, बुध पतित भी हो जाएंगे। मैंने कई बार एक्सप्लेन किया हुआ है कि कभी-कभी ग्रह पतित हो जाता है, पिछली राशि में गिर जाता है। जैसे राहु और केतु तो हमेशा पिछली राशि में ही जाते हैं क्योंकि वो सदैव वक्री रहते हैं, लेकिन कभी-कभी कोई ग्रह वक्री होता है, इनिशियल डिग्रीज में होता है, तो पिछली राशि में गिर जाता है। मैं कई बार इसको समझा चुका हूँ तो अलग से एक्सप्लेन नहीं करूँगा। आ, तो बुध पतित हो गया और चौथे भाव में पतित हो गए, तो यहाँ पर उनका पतित होना थोड़ा बुरा प्रभाव लेकर आएगा पुनः फैमिली लाइफ पर। चौथा भाव है माता जी की सेहत पर, फैमिली लाइफ पर, घर में मिसकम्युनिकेशन होंगे, घर में बीमारियां आ सकती हैं। और यहाँ से बुध दसवें घर को देखेंगे, करियर पर भी इसका थोड़ा सा अचानक से एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। बहुत केयरफुल रहने की आवश्यकता है करियर वाले सेक्शन में। इस पर मैं और विश्ले और थोड़ा सा विस्तार से बात करने की कोशिश करूंगा, लेकिन यहाँ पर आपको केयरफुल रहना पड़ेगा। 22 तारीख के बाद राशि परिवर्तन एक और होगा, बल्कि दो और होंगे शुक्र महाराज का। अब हम वैवाहिक जीवन आदि और पारिवारिक जीवन की बात कर ही रहे थे। शुक्र भी नीच के हो जाएंगे और केतु के साथ। मैरिड लाइफ में देखिए अगर आपके प्रॉब्लम चल रही है तो यकीन मानिए कि ये महीना आपके लिए चैलेंजिंग रहेगा, क्योंकि शुक्र ना केवल वैवाहिक जीवन के कारक हैं सभी के लिए, आपके लिए तो सप्तमेश भी हैं, और अपने स्थान से बारहवें में वो भी किसके साथ बैठ रहे हैं? केतु के साथ। Detachment, Ketu isolation, Ketu separation.
ऑलरेडी बुध चौथे भाव में है जो सप्तम से दसवें में है। अचानक से आज की डेट में ये होता है, पति पत्नी के बीच में झगड़े होते हैं, फिर सीधा एक ही बात निकलती है कि हमें चाहिए डाइवोर्स। तो यहाँ इस महीने थोड़ा सा केयरफुल रहने की आवश्यकता है। ऑलरेडी जिनकी मैरिड लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स चल रही हैं उनके लिए तो महीना बिल्कुल भी ईजी नहीं जाने वाला, काफ़ी प्रॉब्लम्स आएंगी। मंगल का भी राशि परिवर्तन महीने के अंतिम भाग में होगा, खैर वो एकदम अंत में होगा, ज़्यादा प्रभाव इस महीने देखने को नहीं मिलेगा। फिर भी मंगल आपके तीसरे घर में आ जाएंगे और तीसरे घर के मंगल साहस बहुत देते हैं और आपके तो लग्नेश है, तो हाँ ये जो थोड़ी सी उथल पुथल मची थी ये महीने के अंत में जाकर आपके अपने प्रयासों से, आपके अपने एफर्ट से ये प्रॉब्लम दूर हो सकती है। लेकिन स्पेशली पारिवारिक और वैवाहिक जीवन में आपको इस महीने बहुत ध्यान रखने की आवश्यकता है। आ, अच्छी चीज़ यह है कि जो बुध ने थोड़ा सा हलचल मचाई थी सबके जीवन में, वो महीने के अंत में यानी कि उनतीस तारीख को मार्गी हो जाएंगे, पुनः सीधे चलने लग जाएंगे। अब तक वो उल्टे चल रहे होंगे, उसके बाद सीधा चलना शुरू कर देंगे। तो महीने के अंत में मंगल के गोचर के कारण और बुध के मार्गी होने के कारण जो महीने के मध्य भाग में और इवन शुरुआत से जो उथल पुथल मची थी वो थोड़ी सी कम होना शुरू हो जाएगी। तो अच्छी चीज़ ये है कि ये महीना धन के स्वरूप में बहुत अच्छा दिख रहा है, लेकिन जैसा मैंने कहा पारिवारिक जीवन, वैवाहिक जीवन, इमोशनल लाइफ, इस पर थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। आ, कुछ विशेष प्रेडिक्शन मेरी तरफ से, ये महीना आराम से बिताने का है, पॉज लेकर सोचने का है। कभी कभी आपको कई चीज़ें ऐसी भी करनी पड़ेंगी जिसके लिए आपको अपने कंफर्ट जोन से निकलना पड़ेगा। ये महीना अपने बारे में सोचने का है। इंग्लिश में एक शब्द आता है सोलफुल थिंकिंग, यानी कि थोड़ा सा बैठकर हर चीज़ को आत्मीय रूप में देखना चाहिए, समझना चाहिए। ये महीना उसी चीज़ का है। कई नई चीज़ों को शुरुआत करने का मौका मिलेगा, अपने आप को मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से हील करने का अवसर मिलेगा, ठीक करने का अवसर मिलेगा। शांत रहिएगा इस महीने, शांति बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। और अगर कुछ बड़ा करना चाह रहे हैं, उसके रास्ते पे चल रहे हैं, तो भी हिम्मत मत हारिएगा, क्योंकि हो सकता है इस महीने कभी-कभी ऐसा लगे आपको कि नहीं मुझसे कुछ नहीं हो पाएगा। तो अगर आपने हिम्मत हार दी तो जिस रास्ते पे चल रहे हैं वो रास्ते पे कभी भी आप अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाएंगे। कुछ ऐसी चीज़ें जिनका बहुत ध्यान देना है, वाणी का बहुत ध्यान देना है। जितना शांत रह सकते हैं शांत रहिएगा। गाइडेंस की आवश्यकता अगर पड़ती है तो उससे हटिएगा मत कि नहीं मुझे तो सब कुछ पता है। दूसरा, जीवन में बदलाव आ रहे हैं, आपके भी आ रहे हैं, आपके आसपास के लोगों में भी आ रहे हैं। इन सारे बदलावों को एक्सेप्ट कीजिए। स्टेबिलिटी पर काम नहीं कर पाए इस महीने तो प्रॉब्लम होगी। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको एक हारमोनियस एटमॉस्फेयर बना के रखना है, और इसका दारोमदार इस महीने केवल और केवल आप पर ही होगा। अपने घर वाले लोगों से, अपने हस्बैंड वाइफ से ही, अपने बच्चों से ये चीज़ एक्सपेक्ट मत कीजिएगा। ये सारा दारोमदार जैसा मैंने कहा आपके ऊपर ही आने वाला है। तो महीना थोड़ा सा सेंसिटिव है, इस पर ध्यान दीजिएगा। चलते हैं करियर की तरफ। दसवें भाव पर दृष्टि डालेंगे क्योंकि सर्वप्रथम दसवां भाव भी इंपॉर्टेंट होता है। अब उसके स्वामी तो वक्री हैं, आ, दसवें घर के स्वामी वक्री होना यानी कि आपको चेंजेस के अवसर मिलेंगे। अगर आप जॉब चेंज करना चाह रहे थे, आ, समय अच्छा, और वो लाभ स्थान में बैठे हैं। आ, दूसरी चीज़ ये है कि इस महीने के शुरुआत से ही शुक्र की दृष्टि भी आपके दसवें घर के स्वामी पर होगी। शुक्र क्या है? आपके धनस्थान के स्वामी हैं और सप्तमेश भी हैं, यानी कि ऐसे लोग जिनको बहुत लंबे टाइम से प्रमोशन नहीं मिल रही है या कुछ अच्छा रिकॉग्निशन, कुछ इंक्रीमेंट नहीं मिला है, उनके लिए महीना अच्छा साबित हो सकता है। लग्नेश मंगल भी ऑलमोस्ट 26-27 तारीख तक आपके दूसरे घर में रहेंगे और वो लग्नेश है तो उनका लेना देना तो हर चीज़ से होगा, और क्योंकि वो अर्थ त्रिकोण भी, भी है जो दसवें से तीसरा भाव, सॉरी पांचवा स्थान है, त्रिकोण भाव है, तो कार्य क्षेत्र में पैसा बढ़ता हुआ दिख रहा है। मंगल का वाणी के स्थान में होना, गुरु के साथ बैठना, यानी कि एटलीस्ट प्रोफेशनल लाइफ में आपकी वाणी में बहुत एक प्रभाव रहेगा। तो ये सब अच्छा दिख रहा है, लेकिन ध्यान कहाँ देना है? बुध 5 तारीख को हो जाएंगे वक्री, होंगे पंचम में जो कि दसवें से अष्टम है। अब बैठे हैं शुक्र के साथ और बुध है, कलीग से प्रॉब्लम आना शुरू हो जाएगी, कम्युनिकेशन में गड़बड़ होना शुरू हो जाएगी, ओवर थिंकिंग शुरू हो जाएगी। तो यहाँ से थोड़ी सी प्रॉब्लम शुरू होगी आपके कार्यक्षेत्र में, बहुत केयरफुल रहने की आवश्यकता है। सूर्य तो देखेंगे 16 तारीख तक, लेकिन वो आ, पंचम के स्वामी है और दिग्बल उनका खत्म हुआ पड़ा है। आपको आइडियाज़ तो बहुत आएंगे इस महीने, लेकिन कभी-कभी आप उनको यूटिलाइज नहीं कर पाएंगे, यानी कि उसको एक्सप्रेस करने में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम्स फील होंगी। अब यहाँ पे भी उतना कुछ कष्टकारी नहीं होगा या उतना ज़्यादा कष्टकारी नहीं होगा जितना तब होगा जब बुध पतित हो जाएंगे। बुध जो हैं आपके वो 22 अगस्त को पतित होकर यहाँ पे आ जाएंगे। सूर्य 16 अगस्त को आपके पंचम भाव पे आ गए होंगे। ठीक है, उनका आना कोई बहुत बुरा नहीं होगा पंचम में, लेकिन बुध का 22 तारीख से आपके 10वें भाव में जाना ये इंडिकेट कर रहा है कि कार्य क्षेत्र में बहुत बड़ी गलतियां आपसे हो सकती हैं। बुध छठे घर के स्वामी हैं, यानी कि बहुत स्ट्रगल बढ़ जाएगा कार्य क्षेत्र में, कॉम्पिटिटिवनेस बहुत बढ़ जाएगी। और ये महीना ऐसा है जहाँ पे आपसे बहुत छोटी-छोटी मिस्टेक्स होंगी, रिटर्न मिस्टेक्स या कम्युनिकेशन मिस्टेक्स बहुत होंगी, आप चीज़ें भूल जाया करेंगे कार्य क्षेत्र में। और अगर आपका कुछ आ, ऐसा कार्य है जिसमें फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस बहुत इन्वॉल्व होती हैं, बहुत केयरफुल होने की आपको आवश्यकता है। शुक्र भी जब आपके महीने के अंतिम भाग के आसपास यानी कि 25 अगस्त को आपके छठे भाव में आकर बैठ जाएंगे, यहाँ से शुरू होगी गंदी ऑफिस पॉलिटिक्स, यानी कि महीने के अंतिम भाग में थोड़ा सा ऑफिस पॉलिटिक्स भी आपको तंग करेगी। तो ये महीना ऐसा है जहाँ पर आप अच्छा कार्य कर सकते हैं। कारण क्या है कि आपके दशमेश लाभ स्थान में है, वक्री हैं, चीज़ों को सुधारने का मौका देंगे, लेकिन बाकी जो ग्रह हैं वो थोड़ा सा नेगेटिव चीज़ें इंडिकेट कर रहे हैं, तो इन सब पर आपको ध्यान देना है। विशेष प्रेडिक्शन मेरी तरफ से प्लानिंग का अच्छा महीना है, आगे बढ़ने का मौका मिलेगा।
आ, एक बैलेंस लाने का अवसर आपको मिल सकता है कई बार, हमेशा नहीं रहेगा क्योंकि उथल पुथल मचेगी, लेकिन आप अपने ऊपर जितना नियंत्रण रखेंगे उतना आपके लिए अच्छा है। आ, अगर कोई ऑफिस में प्रॉब्लम चल रही थी, कोई केस चल रहा था, कोई कमेटी बैठी हुई थी आपके ऊपर, उनको सॉल्व करने का महीना है। धन बढ़ता हुआ दिख रहा है। आ, हो, अगर जिनके कार्यक्षेत्र में बहुत ट्रैवल इन्वॉल्व होता है अपने काम के कारण, उनको ट्रैवल भी करना पड़ सकता है और नई संभावनाएं कुछ ना कुछ महीने के मध्य भाग में खुल सकती हैं। नेगेटिव चीज़ें या जिसको लेकर बहुत ध्यान देना है, ओवर क्रिएटिविटी। क्रिएटिविटी तो अच्छी होती है, लेकिन कभी-कभी व्यक्ति ओवर क्रिएटिव हो जाता है, वहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है। आ, आप कभी-कभी ऐसा हो सकता है इस महीने की मेंटली अच्छा फील नहीं कर रहे, फिर भी ऑफिस चले गए या फिर आ, कोई बड़ा काम पकड़ लिया, वहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। ऑर्गेनाइज नहीं रहेंगे इस महीने कई बार, उसके कारण प्रॉब्लम होगी। घर की चिंता ऑफिस में लाएंगे, उसके कारण प्रॉब्लम होगी। और इसके साथ ही ऑफिस पॉलिटिक्स को समझ नहीं पाना, उन लोगों पे ट्रस्ट करना जिनको जो आपके लिए अच्छे नहीं है वास्तविकता में, वो आपको प्रॉब्लम देगा। तो इन सब पर ध्यान दीजिएगा। यदि आप marketing, digital marketing, finance consultation, कुछ भी एजुकेशन संबंधित कार्य करते हैं, आ, कुछ भी मैन पावर से जुड़ा कार्य करते हैं, तो इन सारे एरियाज़ में आपको हेल्थ केयर इंडस्ट्री में भी अगर कार्य करते हैं तो लाभ होगा। चलते हैं बिजनेस की तरफ। जो लोग व्यापार करते हैं अपना, उनके लिए कैसा रहेगा? आ, सर्वप्रथम सप्तम भाव को देखेंगे। सप्तम जो आपका भाव है वहाँ पर आ, किसी का प्रभाव डायरेक्टली नहीं पड़ रहा। आ, आपके जो सप्तमेश हैं वो 31 अगस्त को ही आपके पंचम भाव में आगे होंगे, जो सप्तम से लाभ स्थान बनता है, तो बिजनेस में लाभ अवश्य होगा, पैसा अवश्य आएगा। सप्तम से अष्टम में मंगल हैं जो लग्नेश हैं और गुरु के साथ बैठे हैं। गुरु जो सप्तम भाव से तीसरे घर के स्वामी हैं और सप्तम से छठे घर के स्वामी हैं, यानी कि कुछ रुकावटें आपकी अपनी मेहनत से, अपने एफर्ट से दूर होंगी। और विदेश में भी अगर आपका कुछ कार्य है, बिजनेस है, उसमें भी लाभ होगा। ओवरऑल महीना अच्छा ही दिख रहा है। प्रॉब्लम थोड़ी सी कब होगी, एक तो 5 अगस्त को बुध वक्री हो जाएंगे और ये शुक्र के साथ बैठेंगे, शुक्र सप्तमेश हैं, तो गलत निर्णय, कोई गलत एग्रीमेंट साइन कर लेना, कोई गलत एसोसिएशन करना, कोई गलत एग्रीमेंट, कोई गलत पार्टनरशिप, इन सब चीज़ों से बच के रहिएगा। पार्टनरशिप से इस महीने थोड़े से अवॉइड कीजिएगा। कोई किसी के साथ मिलकर एसोसिएशन में कोई कार्य कर रहे हैं उसको भी इस महीने थोड़ा अवॉइड कीजिएगा। और बुध जब पतित होकर यहाँ पे आ जाएंगे 22 अगस्त को, तो भी थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। क्या? क्योंकि वो सप्तम से दसवां भाव है, तो आपके कार्य में उलझने, रुकावटें, पेपर वर्क में प्रॉब्लम, ये सारी इशूज आ सकती हैं। तो इन सब पर थोड़ा सा ध्यान देना है। और महीने के अंतिम भाग में भी थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है 25 अगस्त के बाद से, क्योंकि शुक्र फिर यहाँ पर आ जाएंगे, नीच के हो जाएंगे। सप्तमेश हैं, अपने से 12वें स्थान में आ जाएंगे, यानी कि नुकसान होगा, लॉसेस होंगे महीने के अंतिम भाग में। केतु के साथ हैं, यानी कि आ, कुछ कार्य हाथ से निकल भी सकता है।
और इसके साथ ही एक थोड़ी सी निराशा महीने के अंतिम भाव, भाग में हाथ लग सकती है, लेकिन ओवरऑल महीना थोड़ा सा अच्छा ही दिख रहा है अंतिम भाग को छोड़कर। विशेष प्रेडिक्शंस, ये महीना ऐसा है जहाँ पे आपको अपने बिजनेस में ऑथेंटिसिटी पे काम करना पड़ेगा। जो भी आपका कार्य है उसमें ऑथेंटिसिटी लाने पे विचार करना पड़ेगा। अपने कस्टमर्स के साथ संबंध अच्छे कीजिएगा। जो चीज़ें अटक रही थी, अप्स एंड डाउन्स ला रही थी, उनको ठीक करने का मौका मिलेगा। धन अवश्य आएगा, बिजनेस में स्ट्रेंथ आएगी, बिजनेस की मार्केटिंग पर बहुत ध्यान दीजिएगा, उसका लाभ मिलेगा। और एक, एक प्रकार से अपने बिजनेस को एक नया रूप देना चाह रहे थे बहुत टाइम से, उसके लिए भी अच्छा है। आपके अगर एम्प्लॉयज़ हैं तो उनसे बैठकर बातचीत कीजिए, एक अच्छा एटमॉस्फेयर क्रिएट करने का महीना है और अपने कॉन्फिडेंस को राइज करने का महीना है। कुछ नेगेटिव चीज़ें जिनका बहुत जिनका बहुत ध्यान देना है, किसी पर भी ब्लाइंड फेथ नहीं करना, शॉर्टकट्स नहीं लेने, और धन का जो मूल्य है उसको समझना है। गलत जगहों पर धन खराब करने से बचना है, गलत इन्वेस्टमेंट से बचना है। और अगर फैमिली बिजनेस है बहुत केयरफुल रहेगा, क्योंकि अगर आपका फैमिली बिजनेस है तो ऐसा कुछ हो सकता है बिजनेस में जिसका एक प्रभाव आपके फैमिली की लाइफ पर पड़ सकता है। कोई बड़ा फाइनेंशियल निर्णय लेने से अपने आप को स्पेशली महीने के अंतिम भाग में दूर रखिएगा। यदि आप दवाइयों से संबंधित, केमिकल से संबंधित, साइंस से संबंधित, टेक्नोलॉजी से संबंधित, फाइनेंस से संबंधित, इमिग्रेशन से संबंधित, मैन पावर से संबंधित कोई भी कार्य करते हैं तो आपके लिए महीना अच्छा है। तो हैं इनकम, इन्वेस्टमेंट और एक्सपेंसेस की तरफ। जहाँ तक इनकम की बात है, महीना अच्छा ही है, बता ही चुका हूँ मैं, क्योंकि लग्नेश आपके दूसरे भाव में बैठे हैं, यानी कि धन स्थान में, और ऑलमोस्ट पूरे महीने रहेंगे। शुक्र की स्थिति भी जो आपके धनेश है अच्छी ही रहेगी ऑलमोस्ट पूरे महीने। महीने के अंत में थोड़ा सा नुकसान हो सकता है 25 तारीख के बाद से। तो महीना इनकम के लिए अच्छा है। इन्वेस्टमेंट में थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। शुरुआती 10 दिन फिर भी ठीक है, बाकी जो सारे दिन हैं वो इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छे नहीं मुझे दिख रहे। जहाँ तक खर्चों की बात है, आपके 12वें घर के स्वामी गुरु मंगल के साथ हैं, यानी कि खर्चे तो इस महीने बढ़ेंगे। किनके इन्वेस्टमेंट पर बहुत खर्चा होगा, उसको खर्चा नहीं कहेंगे इन द सेंस, लेकिन आपका पैसा थोड़ा सा जो कैश है, लिक्विड मनी है, वो कम होता है, तो हो सकता है प्रॉपर्टी आदि खरीदे या कोई लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करे, तो आपका लिक्विड जो मनी है उस पर थोड़ा प्रभाव पड़ेगा। घर की चीज़ों पर, फर्नीचर आदि स्पेशली, उस पर काफ़ी खर्चा होता हुआ दिख रहा है। आ, अगर आपके घर में पेट्स हैं, अत्यधिक खर्चा उनकी सेहत पर हो सकता है। आ, दूसरा, वैकेशंस पर इस महीने थोड़ा सा खर्चा होता हुआ दिख रहा है। कुछ गलत खर्चे भी करेंगे, कुछ ऐसे खर्चे जो अटके जा रहे थे बहुत टाइम से या आप टाले जा रहे थे, वो अचानक से इस महीने कर सक, करना पड़ सकता है। और सरकारी कार्यों पर इस महीने का खर्चा अत्यधिक हो सकता है। चलते हैं लव एंड रिलेशनशिप की तरफ। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन, जिसको आज के टर्म में नई जो जनरेशन है वो इसको इस नाम से जानते हैं, यानी कि अगर बातचीत अगर आपकी बंद हो गई थी तो क्या दोबारा स्टार्ट हो सकती है? हाँ, इस महीने संभावना है। पंचम में बुध वक्री हो रहे हैं। वक्री ग्रह चीज़ों को ठीक करने का एक मौका अचानक से दे सकता है, तो चांसेस हैं कि इस महीने स्पेशली शुरुआती भाग में अगर बातचीत बंद हो गई थी तो वो ठीक हो सकती है। इवन नए रिलेशनशिप की संभावना भी इस महीने ज़्यादा है। कारण क्या है, पंचम में शुक्र रहेंगे ऑलमोस्ट महीने के अंतिम भाग तक, तो नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है। शुक्र पर मंगल का प्रभाव भी रहेगा, वो लग्नेश है, मंगल भी अट्रैक्शन के लिए, इंटेंसिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो नया रिलेशनशिप भी स्टार्ट होता हुआ दिख रहा है। अब जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम झेलना पड़ेगा। कारण, अब ये बुध वक्री हो जाएंगे, जिनका रिलेशनशिप खराब चल रहा था, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन, उनके लिए फिर भी अच्छा प्रभाव देंगे। लेकिन जिनका ठीक ठाक चल रहा था रिलेशनशिप, अचानक से पाँच तारीख के बाद रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आएगी जब बुध वक्री हो जाएंगे। वक्री शनि की भी दृष्टि है, बार बार ना एक डिटैचमेंट का भाव आ रहा होगा आपके अंदर। कभी कभी ऐसा होता है कि हम रिलेशनशिप में आ जाते हैं, फिर हम क्वेश्चन करते हैं कि क्या सही व्यक्ति है, क्या रिलेशनशिप सही है, क्या रिलेशनशिप का कोई फ्यूचर है। ये सारी चीज़ें आपको इस महीने तंग करेंगी। अच्छा, मंगल की दृष्टि पहले से ही होगी और सूर्य भी सोलह तारीख को यहाँ पे आ जाएंगे। सूर्य का भी रिलेशनशिप के लिए कोई बहुत अच्छा प्रभाव नहीं होता, ईगो बहुत बढ़ेगा, ईगो क्लैशेस बहुत होंगे और एग्रेशन तो इस महीने अलग ही लेवल पर जाएगा। अगर हम पंचम भाव पर देखें, सूर्य का प्रभाव सोलह तारीख से होगा, मंगल देख रहे होंगे ऑलरेडी, बुध वक्री हो जाएंगे, शनि वक्र दृष्टि से देख रहे हैं। और ये ना केवल पंचम भाव को देख रहे हैं जो रिलेशनशिप का एक इंपॉर्टेंट स्थान होता है, शुक्र को भी तो देख रहे हैं जो रिलेशनशिप के कारक हैं। तो एग्रेशन, डिटैचमेंट, फालतू का गुस्सा, कहीं और का गुस्सा अपने पार्टनर पे निकालना, रिलेशनशिप पे निकालना, ये सारी चीज़ें इस महीने रहेंगी। तो जो लोग रिलेशनशिप में उनके लिए महीना बहुत अच्छा तो नहीं कहूँगा। विशेष प्रेडिक्शन, ईगो को कम रखिएगा, नहीं कर पाए तो प्रॉब्लम बढ़ेगी। बड़े बड़े रिश्ते ईगो के ईगो के कारण ख़त्म हो जाते हैं, वो दोस्ती हो, भाई बहन के रिश्ते हो, पारिवारिक रिश्ते हो, रिलेशनशिप हो। आ, अपने आप ये महीना थोड़ा सा आपके अंदर सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आएगा, स्पेशली अपने पार्टनर को लेकर कि मैं ज़्यादा श्रेष्ठ हूँ, मैं ज़्यादा करता हूँ या करती हूँ, ये हूँ वो हूँ, वो भी प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। कोई बात अगर स्टार्ट होती है उस बात को पूर्ण कीजिएगा, बीच में कोई डिस्कशन छोड़ना इस महीने बहुत भारी पड़ेगा, बहुत हावी पड़ेगा। और इसके साथ ही फैमिली वालों को ज़्यादा इन्वॉल्व मत कीजिएगा, कोई कटाक्ष मत छोड़ेगा एक दूसरे के फैमिली मेम्बर्स के बारे में, फ्रेंड्स के बारे में, वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। ये है कि महीने के अंत तक आते आते चीज़ें ठीक हो सकती हैं, लेकिन ये मान के चलिए कि महीने के अंत तक का समय रिलेशनशिप के लिए कोई बहुत श्रेष्ठ नहीं दिख रहा। वैवाहिक जीवन, वैवाहिक जीवन तो देखिए जैसा मैंने शुरू में ही कहा था, थोड़ा कष्टकारी रहेगा। मंगल दोष ऑलरेडी लग चुका है।
मैं ये भी कई बार बता चुका हूँ, ये इस पे ज्योतिष में विरोधाभास है कि क्या दूसरे घर का मंगल मंगल दोष होता है कि नहीं होता। होता है, अवश्य होता है, कई शास्त्रोक्त भी लिखा हुआ है, और सप्तम से अष्टम में मंगल का आना अवश्य मंगल दोष क्रिएट करता है। प्रॉब्लम यह है कि सप्तमेश यानी कि जो वैवाहिक जीवन के का स्थान होता है और कारक भी दोनों ही शुक्र आपके बनते हैं। शुक्र बुध के साथ रहेंगे पाँच, वैसे तो बाईस तारीख तक रहेंगे, लेकिन पाँच तारीख तक कुछ बहुत ज़्यादा बुरा नहीं लगेगा। प्रॉब्लम उसके बाद आएगी क्योंकि बुध वक्री हो जाएंगे। तो शुक्र पाँच से बाईस तक बुध वक्री बुध के साथ रहेंगे और शनि की दृष्टि भी है और शनि भी वक्री है। सूर्य भी यहाँ पर आ जाएंगे सोलह तारीख को, उनका भी शुक्र के साथ योगदान हो जाएगा युति द्वारा, और मंगल का प्रभाव तो चल ही रहा, यानी कि एग्रेशन, लड़ाई झगड़े, कंफ्यूजन, फालतू की बहस, ये सब चीज़ें बहुत रहेंगी। और ये कम था जो अंत में आकर शुक्र नीच के भी हो जाएंगे और केतु के साथ बैठ जाएंगे। ये होगा पच्चीस अगस्त को, यानी कि ये पूरा ही महीना कहीं ना कहीं मैरिड लाइफ के लिए अच्छा नहीं है। जिनकी मैरिड लाइफ ठीक ठाक चल रही थी उनके झगड़े होंगे, लेकिन जिनकी मैरिड लाइफ में ऑलरेडी बहुत चीज़ें ख़राब चल रही थी, ये वो महीना है जहाँ पर चीज़ें बहुत ज़्यादा या उस मोड़ तक जा सकती है जहाँ से वापस जहाँ से वापस आने का मौका नहीं मिलेगा। छठा भाव लीगल चीज़ों का होता है, तो डाइवोर्स के योग भी यहाँ पर थोड़े से बन जाते हैं। डाइवोर्स के योग यानी कि वो जो प्रोसीडिंग स्टार्ट होती है उसके योग, तो थोड़ा केयरफुल रहने की आवश्यकता है। विशेष प्रेडिक्शन, कंफ्यूजन बहुत रहेगी, जितना स्थिरता ला सकते हैं उतना अच्छा है। कई बार हताश फील करेंगे, थोड़ा सा अपने आप को एनर्जाइज कीजिएगा, दोस्तों से बातचीत कीजिएगा, शक मत कीजिएगा। पैसों की बात पर झगड़े होंगे, तो अगर कोई पैसों की बात डिस्कस करनी है तो उसको एक बहुत सात्विक रूप से, बहुत कॉर्डियल वे से उसको डिस्कस कीजिएगा, क्योंकि पता नहीं चलेगा कब कब वो बात बहुत ज़्यादा अलग दिशा में चली जाए। कंफ्यूजन के साथ साथ बहुत टेंस रहेंगे आप अपने पार्टनर को लेकर, अपने लाइफ पार्टनर को लेकर। कम्युनिकेशन प्रॉब्लम आ सकती है, ओवर एक्साइटमेंट तंग कर सकता है, इवन फैमिली इन लॉज का भी यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट थोड़ा सा दिख रहा है। तो मैरिड लाइफ पर बहुत कार्य करने की आवश्यकता है। ये ऐसा महीना है जब चीज़ें कब नेगेटिव डायरेक्शन में चले जाएंगी आपको खुद को पता नहीं चलेगा, केयरफुल रहिएगा। स्टूडेंट्स की तरफ चलते हैं। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, आ, महीना ठीक है, बुरा नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ों को लेकर बहुत ध्यान बरतना है। आ, अच्छी चीज़, मंगल की दृष्टि पंचम पर, पंचम स्टूडेंट्स का भाव है, अच्छा है। लग्नेश देख रहे हैं पंचम को, पंचम में शुक्र बुध है, ये भी क्रिएटिविटी के लिए अच्छा है।
शनि वक्री होकर देख रहे हैं, ये भी अच्छा रहेगा क्योंकि जो मौके हाथ से निकल गए थे उनको ठीक करने का अवसर देंगे। सूर्य भी 16 अगस्त को यहाँ पर आ जाएंगे, पंचमेश हैं, ये भी अच्छा है। तो सब अच्छा है तो बुरा क्या है? बुरा केवल ये है बुध वक्री हो जाएंगे। अब ये बुरा क्यों है? पहला तो पंचम में वक्री हो रहे हैं और बुध क्या है, ये 5 तारीख को वक्री हो जाएंगे बुध। अब वैसे मैं शुरू में सब बता ही चुका हूँ, लेकिन फिर भी आ, कुछ लोग सेक्शन वाइज भी देखते हैं। तो बुध 5 तारीख को वक्री हो जाएंगे और बुध स्टूडेंट्स के कारक होते हैं, स्टडीज़ के कारक होते हैं। तो 5 तारीख के बाद से महीने का अंत तक का भाव भाग ये स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा सा किस प्रकार से नेगेटिव हो सकता है। पहला, आपकी कम्युनिकेशन ख़राब रहेगी, आपकी रिटेंशन पावर थोड़ी कम हो जाएगी और जो आपकी संगत है, मतलब कि जिनके साथ आप पढ़ते हैं, वही आपके लिए कष्ट क्रिएट करेंगे। तो इन सब चीज़ों पर अगर कंट्रोल कर लिया आ, अच्छा रहेगा। मेडिटेशन कीजिएगा, ईश्वर का नाम जपिएगा। बुद्ध हैं, गणपति जी उनके आ, देवता हैं, तो गणपति जी की उपासना कीजिएगा। जितना ये करेंगे, जितना मंगल आपके लग्नेश हैं, तो जितना कार्तिक जी की, हनुमान जी की पूजा कर सकते हैं, उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। तो इन सब चीज़ों पर ध्यान दीजिएगा। थोड़ा सा नहीं पता चल रहा किसकी पूजा करनी है, सबसे अच्छा स्टूडेंट्स के लिए क्या है, गायत्री उपासना कीजिए, गायत्री मंत्र का जाप कीजिए। ये कर लेंगे तो चीज़ें आपके लिए अच्छी रहेंगी। विशेष प्रेडिक्शंस, आपको अपनी संगत पर ध्यान करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, सिर्फ अभी के लिए नहीं कह रहा। आ, कई चीज़ों को छोड़ना पड़ेगा, बुरी आदतों को छोड़ना पड़ेगा। जो भी बुरी आदतें आपके पास हैं, आपके अंदर हैं, सब में होती हैं, लेकिन स्टूडेंट्स क्या है ना, उनका टाइम बहुत लिमिटेड होता है, आपको पता ही नहीं चलेगा कब ये टाइम निकल गया, फिर आप एक कैचिंग अप गेम ही खेलेंगे। जिस बच्चे का, जिस स्टूडेंट का अपने स्टडी टाइम में अच्छा रहता है, अच्छी जॉब मिल गई शुरू में ही, फिर वो उसके पास हमेशा एडवांटेज होती है, अदरवाइज आप एक कैचिंग गेम ही खेलेंगे। तो स्टूडेंट की लाइफ में एडिक्शंस, बुरी आदतें होना बहुत खतरनाक हो सकता है। तो इस महीने उन पर काम कीजिए, क्लैरिटी थोड़ी सी अपने जीवन में लाइए, साहस बढ़ाइए, पेशेंस पर काम कीजिए और ज़्यादा अनरियलिस्टिक अपनी अप्रोच मत रखिए। इन सब चीज़ों पे आपने काम कर लिया तो अवश्य महीना आपका अच्छा जाएगा। सेहत, आ, सबसे ज़्यादा तो इस महीने किस चीज़ का ध्यान देना है आपने, खाने पीने का, आ, क्योंकि मंगल दूसरे भाव में है। आ, अपने खाने पीने पर बहुत ध्यान दीजिएगा। एसिडिक फूड, कोई भी ऐसा खाना है जो पित्त बढ़ाता है, वैसे भी पित्त प्रकृति थोड़ी सी यूजुअली मंगल वालों की होती है, आ, तो बाहर का खाना अवॉइड कीजिएगा, पित्तवर्धक खाना अवॉइड कीजिएगा, जिससे बॉडी में जलन, पेट में जलन, एसिडिटी, ये सब उत्पन्न होता है, उसको अवॉइड कीजिएगा। जिनको हृदय संबंधित रोग है, बहुत ज़्यादा केयरफुल रहने की आवश्यकता है, स्पेशली 14-15 तारीख तक।
जिनको हार्मोनल डिसऑर्डर्स है, जिनको कोई भी मानसिक विकार है, उनके लिए भी महीना थोड़ा कष्टकारी जाएगा। शुरुआती दस दिन सर से संबंधित रोग, स्लीप डिसऑर्डर, कफ रोग बहुत होंगे, गले के रोग होंगे, ईएनटी प्रॉब्लम्स तंग कर सकती हैं, छोटी मोटी सी चोट लग सकती है। मध्य भाग में महीने के हार्मोनल डिसऑर्डर्स, स्लीप डिसऑर्डर्स बने रहेंगे, नसों के रोग तंग करेंगे, फीवर हो सकता है। अंतिम जो दस दिन है यहाँ पर स्लीप डिसऑर्डर्स फिर से बने रहेंगे, पूरे महीने ही दिख रहा है स्लीप डिसऑर्डर्स आपके लिए। सर से संबंधित रोग, हार्मोनल डिसऑर्डर, स्पाइन की प्रॉब्लम, सियाटिका आदि के इश्यूज, आंखों के रोग आपको तंग कर सकते हैं। उपाय की बात करते हैं। ये उपाय एक ही बार करना है, किसी भी दिन कर सकते हैं, महीने के शुरुआत होने से पहले भी कर सकते हैं, जब भी वीडियो देखिए तब भी कर सकते हैं। बजरंग बली को आपको चंदन का तिलक लगाना है, दो प्रकार की मिठाई का भोग लगाना है, जिसमें से एक चावल की मिठाई यानी कि खीर, स्पेशली खीर होनी चाहिए, बाकी कोई भी मिठाई हो सकती है। ओम कपीश्वराय नमः, कपीश्वर शब्द बनता है, कपीश्वर से कपीश्वराय, चतुर्थी विभक्ति लगी तो ओम कपीश्वराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है और हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है और एक तिल का तेल का दिया अर्पण करना है। ये उपाय आप कर लेंगे, अवश्य ये पूरा महीना आपके लिए बहुत अच्छा जाएगा। आशा करता हूँ कि वीडियो काम आएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।